हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome back my channel TargetTeacherJob. मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों, आज हम B.Ed द्वितीय वर्ष प्रथम प्रश्न पत्र शिक्षण के सिद्धांत एवं विधियाँ पढ़ेंगे और ये है आपका लेक्चर नंबर 56। तो दो, दोस्तों यहाँ पर हम क्वेश्चन पढ़ने से पहले आपको बताना चाहते हैं कि आपके फोर्थ पेपर जनसंख्या शिक्षा एवं पर्यावरण शिक्षा हमने यूपीएच का पूरा कंप्लीट करा दिया है, तो आप इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, आप ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, अब आपकी एग्ज़ाम की स्कीम आ गई है, तो आप अपनी मेहनत से पढ़ाई में जुट जाइए। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन है, दूरस्थ शिक्षा के गुण दोषों की विवेचना कीजिए। तो दोस्तों, इसके पहले हम दूरस्थ शिक्षा पढ़ चुके हैं, तो ये आपके सिद्धार्थनगर यूनिवर्सिटी 2019 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। दोस्तों, सबसे पहले हम जान लेते हैं कि दूरस्थ शिक्षा है क्या। दोस्तों, दूरस्थ शिक्षा जो कि एक माध्यम है अपनी शिक्षा, जो कि अधूरा ज्ञान कहीं ना कहीं अधूरी शिक्षा रह जाती है, उसको पूर्ण करने का। दूरस्थ या दूरवर्ती शिक्षा का शाब्दिक अर्थ है दूर से स्थान पर शिक्षा की व्यवस्था करना। अर्थात दूरस्थ शिक्षा वह शिक्षा है जिसमें दूर बैठकर शिक्षा देने अथवा दूरी बनाकर शिक्षा प्रदान की जाती है। इसमें शिक्षा देने वाले तथा शिक्षा प्रदान करने वाले के बीच दूरी बनी रहती है और साथ ही दूरस्थ शिक्षा में शिक्षक तथा छात्र एक दूसरे से अलग रहते हैं। शिक्षक विभिन्न प्रकार के संप्रेषणों के माध्यम से छात्रों तक ज्ञान पहुंचाता है और दूरस्थ शिक्षा शिक्षा के क्षेत्र में एक आंदोलन है जिसका उद्देश्य शिक्षा को सभी तक पहुंचाना है। दूरस्थ शिक्षा में सिखाने की प्रक्रिया शिक्षक द्वारा न होकर संचार माध्यमों द्वारा होती है और दूरस्थ शिक्षा विविध शैक्षिक पृष्ठभूमि वाले तथा विविध भौगोलिक क्षेत्र में बिखरे अधिगमकर्ताओं को उनकी रुचि और सुविधा के अनुकूल ज्ञान व कौशल प्रदान करने का एक तरीका है। तो क्लियर हो गया ना आपकी दूरस्थ शिक्षा। तो अब हम चलते हैं दूरस्थ शिक्षा के गुण। दूरस्थ शिक्षा के प्रमुख गुण निम्नलिखित हैं। नंबर वन पर है दूरस्थ शिक्षा स्वाध्याय को बढ़ावा देता है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम बात करें जिन छात्रों की शिक्षा किसी कारणवश पूरी नहीं हो पाती है तो उनके मन में जो शिक्षा के लिए एक तड़प होती है, जो शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं, तो वो अपनी शिक्षा दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से पूर्ण कर पाते हैं। तो दूरस्थ शिक्षा स्वाध्याय को बढ़ावा देता है। इसमें स्वाध्याय के द्वारा सीखे हुए ज्ञान एवं कौशलों को संपर्क कार्यक्रम द्वारा उचित शिक्षा प्रदान की जाती है। तो दोस्तों, यहाँ पर हम देखें इसमें स्वाध्याय के द्वारा सीखे हुए ज्ञान और कौशलों को संपर्क कार्यक्रम द्वारा उचित शिक्षा प्रदान की जाती है। और साथ ही यहाँ पर दूसरा पॉइंट हम देखें, दूरस्थ शिक्षा प्रणाली में छात्र शिक्षा के द्वार पर नहीं जाते, अपितु शिक्षा छात्र के द्वार पर जाती है। तो दोस्तों, एक तरह से यहाँ पर छात्र जो हैं वो घर पर रहकर ही पढ़ाई करते हैं, वो कहीं जाकर पढ़ाई नहीं करते हैं। और तीसरा पॉइंट है, दूरस्थ शिक्षा एक विश्वसनीय प्रणाली बन गई है क्योंकि इसमें सुदृढ़ एवं लिखित शिक्षण प्रणाली और सामग्री, उचित निर्देशन एवं परामर्श, मूल्यांकन, पुनर्मूल्यांकन आदि का प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें, दूरस्थ शिक्षा में भी निर्देशन होता है, परामर्श होता है, मूल्यांकन होता है, पुनर्मूल्यांकन होता है, ये सारे प्रयोग इसमें किए जाते हैं। फोर पॉइंट पर हम देखें तो दूरस्थ शिक्षा द्वारा सुदूर क्षेत्र में रहने वाले लोगों के लिए शिक्षा की व्यवस्था की जाती है। जो भी दूर हैं, जो कि जिनके पास सुविधा उपलब्ध नहीं है या जहाँ पर सीमित साधन शिक्षा के, जहाँ पर उच्च शिक्षा की व्यवस्था नहीं है, वहाँ पर सुदूर बैठे लोग दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से शिक्षा प्राप्त कर पाते हैं। नंबर फाइव पर हम देखें, दूरस्थ शिक्षा विभिन्न कार्यों, व्यवसायों से जुड़े व्यक्तियों और गृहिणियों को उनकी आवश्यकता अनुसार शिक्षा प्रदान करती है, जिससे वे अपना शिक्षा व जीवन स्तर सुधार सकें। तो दोस्तों एक तरह से जिन जो कि बहुत ज़्यादा अपने कार्यों में बिजी हैं या फिर कह सकते हैं जिनके पास साधन नहीं है या किसी व्यवसाय में है या फिर जो गृहिणियाँ हैं जो अपनी शिक्षा को पूर्ण करना चाहते हैं लेकिन उनके पास साधन उपलब्ध नहीं है, तो वो दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं और अपना जो जीवन स्तर है उसको सुधार सकते हैं और अपने शिक्षा का जो स्तर वो प्राप्त करना चाहते हैं, उच्च शिक्षा प्राप्त करना चाहते हैं, तो इसके माध्यम से वो उच्च शिक्षा भी प्राप्त कर पाते हैं। नंबर सिक्स पॉइंट पर हम देखें, दूरस्थ शिक्षा अनौपचारिक शिक्षा पर पड़ने वाले दबाव को कम करती है। सेवन पॉइंट है आपका, दूरस्थ शिक्षा न्यूनतम योग्यता के अभाव वाले लोगों को भी शिक्षित करने का अवसर प्रदान करती है। जिसके पास न्यूनतम योग्यता है, ऐसे लोगों को भी दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से शिक्षा प्रदान की जाती है और एक तरह से ये उनके लिए अवसर होता है जिससे वो अपनी शिक्षा को कंप्लीट कर पाते हैं, पूरा कर पाते हैं। नंबर एट पॉइंट पर हम देखें, दूरस्थ शिक्षा ऐसे लोगों के लिए पुनः शिक्षा के अवसर प्रदान करती है जो किसी भी कारण से शिक्षित होने का अवसर खो देते हैं। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं किसी रीजन से अगर कोई शिक्षा अपनी पूर्ण नहीं कर पाता है तो दूरस्थ शिक्षा उसके लिए एक बहुत ही सुनहरा मौका है, कह सकते हैं, बहुत ही सुनहरा पल है कि वो इस पल के माध्यम से, इस मौके के माध्यम से अपने जो भी शैक्षिक उद्देश्य है उसको पूर्ण कर सकते हैं। कहने का तात्पर्य है कि अगर वो उनकी शिक्षा अधूरी है तो वो अपनी शिक्षा को पूर्ण कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर नाइन पॉइंट पर है, दूरस्थ शिक्षा नित्य नवीन ज्ञान एवं आवश्यकताओं की पूर्ति में सहायक होती है। तो दोस्तों, दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से लोग अपने जो भी नवीन ज्ञान है उसको अर्जित करने में उन्हें सहायता मिलती है। अब हम देखते हैं दूरस्थ शिक्षा के दोष। दूरस्थ शिक्षा के प्रमुख दोष निम्नलिखित हैं। इसमें नंबर वन पर हम देखते हैं, दूरस्थ शिक्षा में औपचारिक शिक्षा की अपेक्षा प्रति व्यक्ति व्यय कम होती है और सरकार का भी व्यय कम होता है, लेकिन छात्रों का व्यय बहुत अधिक बढ़ जाता है। तो दोस्तों, यहाँ पर इसके दोष क्या हैं? जो दूरस्थ शिक्षा है उसमें सरकार का व्यय कम होता है। कम क्यों होता है? क्योंकि यहाँ पर ना सरकार को विश्वविद्यालय के लिए बहुत बड़ा भवन बनाने की आवश्यकता है, जिससे कि कक्षा भवन कह सकते हैं हम, कक्षा, और ना ही अधिक व्यय करने की आवश्यकता औपचारिक शिक्षा के लिए। तो यहाँ पर हम देखें जो औपचारिक शिक्षा की अपेक्षा प्रति व्यक्ति व्यय भी कम होता है, लेकिन छात्रों का जो व्यय है वो बहुत अधिक बढ़ जाता है। जो उससे शिक्षा प्राप्त करते हैं दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से, उनका व्यय बढ़ जाता है। नंबर टू पॉइंट पर हम देखें, दूरस्थ शिक्षा में समस्याओं का समाधान सरलता से नहीं हो पाता है। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं जो समस्याएँ आती हैं शिक्षा में, उनका जो समाधान है वो आसानी से नहीं उन्हें मिल पाता है। कुछ ना कुछ तकनीकी प्रॉब्लम होती है, या फिर कह सकते हैं कुछ ऐसी समस्याएँ होती हैं जो जिनका सरलता से समाधान नहीं हो पाता है। नंबर थ्री पॉइंट पर हम देखें, दूरस्थ शिक्षा में यदि कोई शिक्षण सामग्री प्राप्त नहीं होती है तो उसके आगे की सामग्री को समझना कठिन हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें जो दूरस्थ शिक्षा है, यदि उसके उससे शिक्षा प्राप्त की जाती है तो कहीं ना कहीं जो शिक्षण सामग्री है अगर वो नहीं मिल पाती है तो फिर उसके आगे की जो सामग्री है उसको भी समझना कठिन हो जाता है। एक तरह से जो आवश्यकताएँ हैं शैक्षिक स्तर को पूरा करने के लिए, वो कहीं ना कहीं उसमें उसको पूर्ण करने में समस्याएँ आती हैं। नंबर फोर पॉइंट पर हम देखें, दूरस्थ शिक्षा में छात्रों के समक्ष आए अवरोधों को तुरंत दूर नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों कहीं ना कहीं जिस तरह से एक औपचारिक शिक्षा में कक्षा में छात्र और शिक्षक होते हैं और जो भी प्रॉब्लम छात्रों को आती है तो शिक्षक उन्हें दूर करता है या समस्या का समाधान करता है, तो लेकिन यहाँ पर दूरस्थ शिक्षा में ये पॉसिबल नहीं हो पाता है कि वहाँ पर शिक्षक तुरंत अवेलेबल नहीं होते हैं। नंबर फाइव पर हम देखें, दूरस्थ शिक्षा में छात्रों को पाठ्यक्रम के प्रारंभ करने पर गृह कार्य तैयार करने का प्रथम बार परीक्षा के समय समुचित सहायता और प्रोत्साहन नहीं मिल पाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें दूरस्थ शिक्षा में क्या होता है कि जो छात्रों को पाठ्यक्रम के प्रारंभ करने पर गृह कार्य तैयार करने और प्रथम बार में परीक्षा के समय समुचित सहायता और प्रोत्साहन मिलता है, ये सारी चीज़ें उन्हें नहीं मिल पाती हैं। तो कहीं ना कहीं जो एक तरह से जो हम औपचारिक शिक्षा के माध्यम से कक्षा में बैठकर जिस तरह से हम शिक्षा ग्रहण करते हैं, उन सारी चीज़ों का इसमें अभाव होता है। यहाँ पे स्वाध्याय के माध्यम से ही सारी शिक्षा प्राप्त करनी होती है। नंबर सिक्स पर हम देखें, दूरस्थ शिक्षा में पाठ्य सामग्री का स्पष्टीकरण नहीं हो पाता है, यदि होता भी है तो उसमें काफ़ी समय लग जाता है। नंबर सेवन पर हम देखें, अध्ययन केंद्रों पर पाठ्य सामग्री से संबंधित अनेक प्रश्नों और संदेहों का निराकरण नहीं हो पाता है। तो दोस्तों एक तरह से हम देखें, जो भी अध्ययन केंद्र होते हैं वहाँ पर जो पाठ्य सामग्री होती है उससे संबंधित जो भी प्रश्न या संदेह होते हैं उसका निराकरण भी नहीं हो पाता है। तो दोस्तों एक तरह से जो दूरस्थ शिक्षा की कठिनाइयाँ हैं वही उनके दोष हैं और ये दोष कहीं ना कहीं लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा समस्याएँ उत्पन्न करते हैं।
नंबर एट पॉइंट पर हम देखें तो दूरस्थ शिक्षा से ज्ञान वृद्धि द्वारा लोगों का आर्थिक विकास के अवसर कम ही प्राप्त होते हैं। तो दोस्तों, कहीं ना कहीं जो प्रत्यक्ष रूप से शिक्षा प्राप्त करने में जो लाभ होते हैं वो कहीं ना कहीं अप्रत्यक्ष रूप में उन्हें नहीं मिल पाते हैं। जो उन्हें कौशल का विकास होना चाहिए, जो उनकी ज्ञान में वृद्धि होनी चाहिए, वो नहीं हो पाता है, उसके अवसर भी कम ही उन्हें प्राप्त हो पाते हैं। नंबर नाइन पर हम देखें, दूरस्थ शिक्षा से ज्ञान वृद्धि द्वारा लोगों को शिक्षित करने का दायित्व पूर्ण नहीं कर सकती। तो दोस्तों, दूरस्थ शिक्षा जो कि लोगों का ज्ञान में वृद्धि करे और लोगों को शिक्षित करने का जो दायित्व पूर्ण है वो सब पूर्ण नहीं कर पाती है, क्योंकि कुछ ना कुछ चीज़ों का अभाव होता है, कुछ ना कुछ समस्याएँ होती हैं जो तुरंत समाधान नहीं हो पाता है। तो इस वजह से बहुत सारी परेशानियाँ आती हैं लोगों को शिक्षा ग्रहण करने में। जहाँ कक्षा में अगर हम बात करें तो कक्षा में एक शिक्षक के माध्यम से जो भी समस्याएँ आती हैं उसका समाधान हो जाता है, लेकिन दूरस्थ शिक्षा में इन समाधानों को करने में काफ़ी समय लग जाता है और कभी-कभी ये समाधान हो भी नहीं पाते हैं। तो दोस्तों, ये सारे इनके दोष हैं। आशा करती हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो एक लाइक करिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये प्रयास आपको कैसा लग रहा है। और साथ ही सब, अगर आप वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को सब यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करके, साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। और इसी तरह से अपनी पढ़ाई जारी रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए और हमेशा खुश रहिए, मस्त रहिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।